नमस्कार साथियों, स्वागत और अभिनंदन आप सभी का। साथियों, आज से हम जो सेशन शुरू कर रहे हैं वो आपके राजस्थान वार्षिक करंट से संबंधित रहेगा। वार्षिक करंट का मतलब ये है कि जनवरी से लेकर दिसंबर 2022 तक रोज नए नए तरीके के वीडियो। जैसे आज के इस वीडियो में आप देखेंगे कि जनवरी से लेकर दिसंबर तक कौन-कौन से फेस्टिवलों का आयोजन किया गया, वो विशेष संदर्भ, और आप देखेंगे कि प्रत्येक एग्जाम में यहाँ से कोई ना कोई फैक्ट पूछा जा रहा है। ठीक है, तो आज से हमारी श्रृंखला है जिसका पहला भाग होगा आज राजस्थान वार्षिक करंट भाग ए, जिसके अंदर कुछ आयोजन कुछ फेस्टिवलों का। ठीक है, देखिए सबसे पहले बात राजस्थान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, जिसे आप बोलते हैं RIFF. Rajasthan international film festival का कौन सा संस्करण का आयोजन किया गया इस बार? तो याद रखिएगा आठवां। कब से लेकर कब तक? तो 20 से लेकर 23 मार्च, पीछे तो आपको पता ही है 2022। ये दो क्वेश्चन। और तीसरा है राजस्थान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन, रिप का आयोजन कहां पर किया गया? याद रखिएगा जोधपुर में। तीन बातें हैं, Rajasthan international film festival RIFF, जिसका आयोजन 20 से लेकर 23 मार्च कहां? जोधपुर। कौन सा संस्करण? आठवां। ठीक, दूसरा Rajasthan science literature festival, Rajasthan science literature festival का आयोजन कहां पर? याद रखिएगा जयपुर। और अवसर तो आपको पता ही 28 फरवरी यानी कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। क्वेश्चन बन सकता है राजस्थान साइंस लिटरेचर फेस्टिवल का आयोजन कब, याद रखिएगा। ठीक है, दूसरा है जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल। ये तो क्या है, राजस्थान साइंस लिटरेचर फेस्टिवल जिसका आयोजन जयपुर में, और एक है जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल जिसका पंद्रहवां संस्करण का आयोजन किया गया था 5 से लेकर 14 मार्च, कहां पर? जयपुर में, याद रखिएगा। तीनों क्लियर हुए। राजस्थान फिल्म इंटरनेशनल, याद रखिएगा Rajasthan international film festival RIFF का आयोजन कौन सा संस्करण? राजस्थान साइंस लिटरेचर फेस्टिवल, और एक है आपके जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल। तीनों क्लियर। नेक्स्ट, अगला इंडियन साइंस कांग्रेस 108वीं, कौन सी? इंडियन साइंस कांग्रेस 108वीं सम्मेलन की बात है। ये 3 से लेकर 7 जनवरी 2023 में आयोजित होगा। कब से कब तक? 3 से लेकर 7 जनवरी 2023, और कहां पर? तो मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी उदयपुर। अच्छा क्वेश्चन बनता है, इंडियन साइंस कांग्रेस 108वीं बैठक कहां पर? तो याद रखिएगा 3 से लेकर 7 जनवरी 2023, Mohanlal Sukhadia university Udaipur. Very very important. ठीक है, अगला है राजस्थान डोमेस्टिक ट्रेवल mart 2022, राजस्थान domestic travel mart 2022, इसका कौन सा दूसरा संस्करण कहां पर आयोजित किया गया? तो बिड़ला ऑडिटोरियम जयपुर के अंदर, याद रखिएगा। सीधा वन लाइनर क्वेश्चन है। दूसरा Jaipur theatre fest, Jaipur theatre fest का प्रथम संस्करण इस बार कब? 25 से लेकर 29 अप्रैल 2022 और कहां पर? तो याद रखिए जवाहर कला केंद्र Jaipur, very very important. Jaipur theatre fest प्रथम संस्करण 25 से लेकर 29 अप्रैल और कहां पर? तो जवाहर कला केंद्र जयपुर। नेक्स्ट, हर घर तिरंगा अभियान, ये याद रखिएगा, हर घर तिरंगा अभियान केंद्र सरकार का है, 13 से लेकर 15 अगस्त, मतलब 13, 14 और 15, तीन दिवसीय था, ऐसा भी पूछा जा सकता है। तीन दिवसीय हर घर तिरंगा अभियान कब से लेकर कब तक? 13 से 15, ये केंद्र सरकार का था, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो Indian science congress, Rajasthan domestic travel mart, ये आपके जयपुर थिएटर फेस्ट और हर घर तिरंगा अभियान। नेक्स्ट, अगला है आपके राजस्थान डीजी फेस्ट 2022, राजस्थान डीजी फेस्ट 2022 19 से लेकर 20 अगस्त कब आयोजित किया गया? राजस्थान डीजी फेस्ट 2022 19 से लेकर 20 अगस्त कहां पर? वही बिड़ला ऑडिटोरियम जयपुर, याद रखिएगा, ठीक है। अगला है आपके भक्ति कला प्रदर्शनी, कौन सी प्रदर्शनी का आयोजन हुआ था? 27 से लेकर 31 अगस्त राजभवन जो जयपुर है वहां पर कौन सी प्रदर्शनी का आयोजन हुआ था? तो भक्ति कला प्रदर्शनी, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। एक है आपके राज्य स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह, मतलब जो 15 अगस्त है वो इस बार राज्य स्तर का स्वतंत्रता दिवस समारोह कहां पर आयोजित किया गया? तो याद रखिएगा एसएमएस स्टेडियम जयपुर, बहुत इंपॉर्टेंट। राज्य स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह 15 अगस्त एसएमएस स्टेडियम जयपुर, ठीक है। अगला देखिए इन्वेस्ट राजस्थान समिट 2022, इन्वेस्ट राजस्थान समिट 2022 का आयोजन, तो याद रखिएगा 7 से लेकर 8 अक्टूबर 2022 कहां पर? सीतापुरा जयपुर। और इसी के तहत रिको के 25 नए औद्योगिक क्षेत्र को मंजूरी मिली थी, ये भी याद रखिएगा। राजस्थान के अंदर रिको के 25 नए औद्योगिक क्षेत्र को कौन से समिट? तो इन्वेस्ट राजस्थान समिट 2022, इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। राजस्थान डीजी फेस्ट 2022 भक्ति कला प्रदर्शनी, राज्य स्तरीय स्वतंत्रता दिवस समारोह और invest Rajasthan summit 2022 very very important. Clear? चारों। नेक्स्ट, अगला है आपके राजस्थान फ़िल्म फेस्टिवल 2022। वो था राजस्थान इंटरनेशनल फ़िल्म फेस्टिवल, ये है डायरेक्ट राजस्थान फ़िल्म फेस्टिवल 2022 का दसवां संस्करण 24 सितंबर 2022 को कहां पर आयोजित किया गया? जयपुर। ये कौन सा संस्करण है, कब और कहां पर, तीन बातें बड़ी विशेष होती है, याद रखिएगा। एक है आपके डॉटर ऑफ बीकानेर कार्यक्रम, बेटी कार्यक्रम है जी, डॉटर ऑफ बीकानेर कार्यक्रम 25 सितंबर बीकानेर पुलिस द्वारा, याद रखिएगा। सीधा one liner, Rajasthan film festival 2022 का दसवां संस्करण, डॉटर ऑफ बीकानेर कार्यक्रम 25 सितंबर। अगला, अखिल भारतीय विधिक सेवा, अखिल भारतीय विधिक सेवा का कौन सा संस्करण हाल ही में सोलहवें सत्रह जुलाई 2022 को जयपुर में आयोजित किया गया? तो ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो याद रखिएगा अठारहवां। कब से कब तक? तो 16 से 17 जुलाई, पीछे 2022 है जी, ठीक है, और कहां पर? जयपुर में। तीनों इंपॉर्टेंट, अखिल भारतीय विधिक सेवा, राजस्थान फ़िल्म फेस्टिवल और डॉटर ऑफ बीकानेर कार्यक्रम। क्लियर? नेक्स्ट, अगला है आपके इंडिया स्टोन मार्ट आयोजन, इंडिया स्टोन मार्ट आयोजन 2022, याद रखिए। ये जो हुआ ये ग्यारहवां तो क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। आर्किटेक्चर फेस्टिवल कौन सा? ग्यारहवां। कब से लेकर कब तक? 11 से 13 नवंबर। कहां पर? Sitapura, Jaipur. India stone mart का आयोजन याद रखिएगा 11 से 13 नवंबर, 11, 12 और 13 2022, ठीक है। अगला देखिए, Jodhpur DG fest job fair, ये और क्वेश्चन बनता है। एक तो हम अभी पढ़ के आए हैं राजस्थान डीजी फेस्ट, एक है आपके डीजी फेस्ट जॉब फेयर का आयोजन कहां पर हुआ? याद रखिएगा जोधपुर, और कब से लेकर कब तक? तो 11 से 12 नवंबर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 11 से 12 नवंबर। अगला है राज्य स्तरीय ट्रांसजेंडर उत्सव, राज्य स्तरीय ट्रांसजेंडर उत्सव कब? तो 30 नवंबर, कहां पर? याद रखिएगा अलवर में, 30 नवंबर अलवर के अंदर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अगला है राजस्थान इंटरनेशनल फोक फेस्टिवल, ये एक और important, Rajasthan international folk festival 6 से लेकर 10 अक्टूबर, कौन सा संस्करण? तेरहवां, कहां पर? Mehrangarh Jodhpur. Rajasthan international folk festival 6 से 10 अक्टूबर, तेरहवां संस्करण कहां पर? मेहरानगढ़ जोधपुर, याद रखिएगा। राज्य स्तरीय ट्रांसजेंडर उत्सव 30 नवंबर अलवर। इंडिया स्टोन मार्ट आयोजन, ये भी याद रखिएगा, Jodhpur DG fest job fair, ठीक है।
अगला, हेलो मायड़ भाषा रो कार्यक्रम तो अभी हुआ था 20 नवंबर 2022 को, कहां पर? जवाहर कला केंद्र जयपुर। और एक आपके राज्य स्तरीय कला उत्सव 2 से 3 दिसंबर, 2 से 3 दिसंबर कहां पर? मंडोर जोधपुर। और एक आपके जी ट्वेंटी शेरपा आयोजन 4 से 7 दिसंबर उदयपुर में। Very very important, very very clear. तो जी ट्वेंटी शेरपा आयोजन याद रखिएगा, हेलो मायड़ भाषा रो कार्यक्रम और राज्य स्तरीय कला उत्सव, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट आयोजन है जो आपके एग्जाम में यहां से कोई भी क्वेश्चन बन सकता है। तो ये थे आपके राजस्थान वार्षिक करंट की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। कल के सेशन में हम चर्चा करेंगे उत्सव से संबंधित। तो ये जो हमारा लगातार सेशन चलेगा इसके अंदर आपको इसी प्रकार के फैक्ट मिलेंगे, ठीक है। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।